और ये देख सकते हैं दोस्तों, ये कांटे की प्रजाति में से एक ये भी है। और इसको ये दिख रहे हैं ऊपरी हिस्सा को तोड़ देने से बहुत ही ज़्यादा दूध निकलता है इसमें। तोड़ के दिखाता हूँ आपको। अब पता नहीं इसकी नाम अगफुटा क्यों पड़ा, शायद किसी का आँख फूट गया होगा, लगता है का युग में।
नमस्कार, जय जोहार दोस्तों, जय छत्तीसगढ़। मैं आपका मित्र भास्कर दत्त नागेश। और दोस्तों आज आप लोगों को मैं दिखाऊंगा हमारे मैनपाट में जो कांटे की प्रजाति हैं उस पौधा को दिखाऊंगा। बहुत से पौधे हैं दोस्तों, आप लोगों को मैं जितने भी मिलेंगे पौधे कांटे की, और वो ऐसे पौधे हैं दोस्तों अपने सीजन में रहते हैं, इसके बाद वो नहीं रहते हैं, पूरा वो ख़त्म हो जाता है। अभी ये सीजन में बहुत ही ज़्यादा यानी धान उन कटाई चल रहा है, तो यानी ऐसे पहाड़ में घूमने से या कहीं भी घूमने जाएंगे तो कपड़ा में चिपकता है बहुत ही ज़्यादा। कुथमा, चिरचिटा और अनेक प्रकार के नाम हैं जो मुझे भी उतना मालूम नहीं है, आप लोग देख देख कर पहचानेंगे। और चलिए आप सबको मैं सभी कटिबंधीय कांटाओं से रूबरू कराता हूँ। बस बने रहिए वीडियो में, आप लोग पहचानिएगा। अगर शायद हो सके तो किन्हीं किन्हीं भाई के लिए आप दवाई भी बन सकती है। आप लोग दवाई अगर वैद्य घर से बिलोंग करते हैं तो पहचान करके आप लोग ढूंढिएगा। तो ठीक है, चलिए।
और दोस्तों अगली कड़ी में मात्र दो पौधा मिला है दोस्तों, और पता नहीं इस समय ये उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है। और ये वाला भी बहुत कपड़ा को पसंद करता है। थोड़ी सी भी अगर इसके संपर्क में कपड़ा आ जाए ना दोस्तों तो ये चिपक जाता है तुरंत। और बैल सबका पूंछ में बाल होता है, उसमें तो एकदम घुल जैसे हुआ रहता है, एकदम गोंद फेविक्विक जैसे चिपक जाता है भी। और ये देख सकते हैं इसकी नमूना इस प्रकार का होता है। ये एकदम माने कांटे कांटा है, छोटी छोटी कांटा है। और ये बहुत से माने इसमें धारदार है। तो ये कुथमा, इसको हम लोग दोस्तों कुथमा बोलते हैं, और आप लोग कुछ दूसरा भी बोल सक बोलते होंगे, हम लोग इसको कुथमा बोलते हैं। और इसके बीज को अगर भून के खाते हैं कोई कोई, बादाम जैसे लगता है, मूंगफली जैसे। तो ये एक प्रजाति की कांटा ये है। आपको दो चार प्रकार की, हमको दो चार प्रकार की कांटे दिखाया मैं आपको, जो इन दिनों बहुत हैं और कपड़े में चिपकते हैं तो उन्हीं लोग को ज़्यादा माने समस्या होती है जो बैल चराते हैं उनको, क्योंकि वो ऐसे ऐसे जगह में घूमते हैं जहाँ जहाँ बैल जाता है वहाँ वहाँ उनको भी जाना पड़ता है। तो ये सारी कांटाओं से बच कर रहना पड़ता है, कितनों भी बचे लेकिन चिपक ही जाता है। तो ये रहा कुथमा कांटा। और ये वाले कांटे की खासियत बताऊँ दोस्तों तो उस समय हम लोग छोटे छोटे थे, उस समय ए, सूरज दिखता है कह के हम लोग को ठगते थे और हाथ में फंसा करके उधर देख तो बोलते थे, फिर खींच देते थे। तो ये वाला सरसरा के पूरा हाथ में माने गड़ जाता था, चुभ जाता था हाथ में। ये वाला कांटा बहुत माने ये लंबा सा धान बाली जैसे होती है, ये देख सकते हैं। और ये कांटा है, इसमें खींच देने से किसी के शरीर में पूरा माने चुभ जाएगा। इस प्रकार की इसकी प्रकार है। और जानने वालों के लिए, वैद्य लोगों के लिए ये भी कई दवाइयाँ में अगर उपयोग आता होगा, लेकिन हमें पता नहीं है। लेकिन आज मैं जो कांटे की प्रजाति दिखा रहा हूँ, ये उसमें से एक ये भी है। तो ये आप देख लिया आपने, इसका नाम बोलते हैं हम लोग चिरचिटा कांटा।
ये देख पा रहे हैं दोस्तों, ये वाला, ये चिपकती है, ये वाली कांटा बोलते हैं इसको, कांटा है ये चिपकने वाला कांटा। इसका नाम चिरचिटा ने लटका कांटा। इन दिनों पूरे बहुत आप जहाँ जाएंगे वहाँ ये वाली आपको कांटा मिलेंगे दोस्तों। और ये देख सकते हैं ठीक राम तिल की जैसे इसकी कांटा है और इसकी बीज कहें या इसका कांटा यही है दोस्तों। इसी से ये झड़ के दूसरा उगता है। अगले वाली बारिश में, अगले साल की आषाढ़ बरखा में यही वाली उगेगा फिर। और बहुत ही ज़्यादा ये देख सकते हैं पूरा अभी बैल चराने में इतनी परेशानी होती है कि मत कहिए, पूरे कपड़ा में ये चिपक जाते हैं। ये फूल देख रहे हैं छोटी छोटी और सफ़ेद सफ़ेद, पता नहीं आप लोग क्या बोलते होंगे, हम लोग इसको लटका कांटा बोलते हैं क्योंकि लटक जाता है।
कैसों भी कपड़ा पहनिए दोस्तों, लेकिन ये वाला कांटा एकदम चिपक जाता है। निकालने में भी बहुत परेशानी होती है। दिन भर इधर उधर घूमे रहते हैं लोग और शाम को उस कपड़ा को बदल के दूसरा पहनना पड़ता है, या तो बारीकी से एकदम धीरे धीरे करके निकालना पड़ता है। एकदम आपको सामने से दिखा, दिखाता हूँ, अगर पहचान सक, पहचान लेंगे तो। अगर आपकी तरफ भी ऐसी घास होगी, ऐसी पौधा, तो दोस्तों ज़रूर पहचान करके कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं एक एक चीज़ को दिखाता हूँ दोस्तों, हमारे मैनपाट में क्या क्या घास है, क्या क्या पौधा है। मैं हर हमेशा इसी तरह की वीडियो आप लोगों को दिखाते रहता हूँ, क्योंकि आप लोग पहचानें और समझें कि मैनपाट में इस तरह के घास फूस होते हैं और इस तरह के पेड़ पौधे होते हैं। तो ये पहाड़ी इलाका में ज़्यादा होता है दोस्तों। और वैसे तो मैं ये नीचे एरिया जब मैं जाता हूँ तो ये वाला बहुत कम देखने को मिलता है। उधर ये एक दूसरा बोलते हैं सुखरा कांटा, सुखरा जो धान के, धान वाली खेत वाली ये मेड़ सब में रहता है, तो वो भी चिपकता है, तो वो भी खतरनाक होता है कपड़ा में। और ये, ये खुजलाता भी है, खुजली भी लगता है अगर ये वाला अधिक चिपक जाता है तो। दोस्तों ये आज आपको ये कांटा, ये कपड़े में चिपकने वाला कितने प्रजाति होते हैं आपको मैं दिखाऊंगा दो तीन प्रकार का। और एक होता है कुथमा, जो थोड़ी इतना बड़ा बड़ा होता है, और वो वाला अभी शायद उतना नहीं है, तो ये वाला को दिखाता हूँ, ये चिरचिटा को। और ये जो यहाँ आपको दिख रहे होंगे दो कलर के फूल, एक सफ़ेद और एक लाल कलर में दिख रहे, दिख रही होगी। यहाँ आपको दो कलर के फूल दिख रहे होंगे दोस्तों, एक छोटी छोटी सफ़ेद दिख रही होगी और एक लाल लाल। जैसे कि मैं बताया, ये छोटी वाली जो फूल दिख रही है वो है चिरचिटा कांटा, और वो लाल वाली है। आप लोग ये धान को ही, ये पौधा को ही आप लोग देखकर पहचान लीजिए। मैं इसका नाम नहीं बताता हूँ, आप लोग कमेंट करके बताइएगा किस चीज़ के फूल है, लाल लाल दिख रही है। और ये वाला पौधा दोस्तों, इसको आप लोग क्या बोलते होंगे, आप लोग ज़रूर बताइएगा। इसको हम लोग बोलते हैं अकफूटा।
इसका भी हर एक प्रकार की दवाइयाँ बनती हैं, जो हम लोग, मैं तो नहीं जानता हूँ, बट इसको वैद्य लोग बहुत ढूंढते हैं। और ये भी बहुत काफ़ी मात्रा में है हमारे ये खेत गोड़ा तरफ। ये आग फूटा तो ये देखिए दूध निकल रहा है, ऐसे निकलता है इसका दूध। और आपको कहीं भी अगर सूजन रहेगी या कुछ ए, चोट के अलावा कुछ सूजन उजन छोटी मोटी पैर या हाथ पैर कहीं भी, तो वो सबको ये खींचता है, सूजन को, दर्द कम करता है। ये मैं भी आजमा के देखा हूँ। और साथ ये अगर आपको दांत दर्द है तो उसमें भी ये काम आता है, इसका जड़ भी और इसका दूध। और दोस्तों छोटी मोटी अगर घाव है आपके शरीर, आपके अंग कहीं पर भी, तो उसको आपको पकाना है या और उसमें से जल्दी आपको अंदर की गंदगी को निकालनी है, तो इसकी दूध को उसमें मात्र दो टाइम डाल दीजिए, तुरंत पका के निकाल देगा। कांटा उटा अगर आपके ए, पैर में चुभा है, हाथ में चुभा है, तो उसके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप लोग भी आजमा के देखिएगा, घाव में, जख्म में इसके दूध को डाल के देखिएगा। और इसी कड़ी में दोस्तों मैं ये कांटा वाली कड़ी में फिर से मैं आप लोग को एक अजीब सा कांटा दिखाना चाहूँगा। ये भी बहुत ख़तरनाक होता है, अगर आपके शरीर में कहीं पर भी चुभ गया तो बहुत यानी ये क्या कहें जहर टाइप का महसूस होता है। ये वाला कांटा आपको तोड़ के दिखाता हूँ, अगर इसमें से अभी नहीं पका है, पकने के बाद ये बहुत ही ख़तरनाक होता है, बहुत ए, क्या कहना चाहिए, भुररता है शरीर को। किसी भी अंग में अगर चुभ गए ना साथियों, ये वाला ख़तरनाक होता है। ये देख सकते हैं छोटी छोटी इसकी ये कांटा है जो दोस्तों सींग जैसे दिख रहा है आपको, ये कांटा है, चुभेगा तो आप बहुत परेशानी हो जाएंगे। पता नहीं आपके तरफ होगा कि नहीं, हमारे मैनपाट में बहुत ही ज़्यादा ये इसका पौधा होता है। ये खतरनाक वाला ये, ये भी ये इन सारी चीज़ों से बच के रहना होता है। और बैल चराते समय बहुत ही सावधानी पूर्वक चराना पड़ता है। और ये वाला दोस्तों आप लोग देखकर ही पहचान लिए होंगे बहुत से भाई लोग तो, ये वाला पौधा इसका नाम है चरोठा। और दोस्तों इसको बहुत बहुत ज़्यादा इसको माने तोड़ते हैं, इसका बीज को ढूंढते हैं, क्योंकि लगभग बीस रुपया, बीस से पच्चीस रुपया केजी होता है इसका बीज चरोठा। पता नहीं क्या बनता होगा, मुझे तो लगता है साबुन उबुन में कुछ बनता होगा या कुछ खाद उद बनने में ये मददगार होता होगा। तो इसको, इसका बीज अंदर में है, उसको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, लंबा लंबा सा होता है इसका फल और इसका मुलायम मुलायम पत्ता होता है उस समय, तो उसको खाते भी हैं ना बाबू, खाते हैं सुकटी सुखा करके, बहुत अच्छा लगता है, बेहतरीन। तो इसको मैं आपको अंदर का, अंदर वाला हिस्सा इसको उजाड़ के दिखाता हूँ। देखिए इस प्रकार का इसका ये बीज है अंदर में, तो ये पकता है। इसको बहुत आदमी, पूरे महिला लोग निकल जाते हैं इसको ढूंढने के लिए। और इसीलिए अभी कहीं कहाँ है, उतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि ये बिकता है। इसका बीज ऐसा होता है ये।